Accounting principle, accounting principle होता है क्या है, क्या बोला जाता है या क्या रूल है, क्या गाइडलाइंस है, क्या होता है दोस्तों। आप भी अगर सोच रहे हैं तो सही वीडियो में हम बात करने वाले इस वीडियो में chapter 3 accounting principle class 11 accountancy. अगर चाहते हो क्लियर करना अपने कंसेप्ट को तो सही चैनल पे आए हो, CY concept clear your concept कर देंगे दोस्तों। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं proper introduction of accounting principle. Start करते दोस्तों वीडियो को। तो बात करते दोस्तों आज accounting principle का। सबसे पहले मीनिंग जरूर पता होना चाहिए accounting principles होते क्या हैं। accounting principle बेसिकली होता क्या है दोस्तों, ये बेसिक गाइडलाइंस होती हैं जो कि किसने बनाई हैं, गवर्नमेंट ने बनाई। किसके लिए, जो भी बिजनेस चला रहे हैं उनके लिए बेसिक गाइडलाइंस होती है जो कि उनको फॉलो करनी होती है। जैसे छोटे से एग्जांपल से समझते हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे हम अपना लाइफ जी रहे हैं नॉर्मल, अकाउंट से हट के बात कर रहे हैं, क्या हमें कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ते गवर्नमेंट ने बना रखे? ऑब्वियस ही बात है, हम कुछ रूल्स फॉलो करते हैं। जैसे अगर आपको क्या करना है, रोड क्रॉस करना है तो हम जेब्रा क्रॉसिंग से रोड क्रॉस करते हैं, ठीक है। आप अगर कोई पब्लिक, अ, प्रॉपर्टी है गवर्नमेंट की तो हम उसको भाई डैमेज नहीं कर सकते। लाइक पब्लिक बसेज हैं, मेट्रो है, उसको हम गंदा नहीं कर सकते। ये कुछ रूल्स हैं, गाइडलाइंस हैं जो कि हम फॉलो करें। ठीक इसी तरह से अगर मैं एक बिजनेस रन कर रहा हूं तो मेरे को भी कुछ रूल्स फॉलो करने पड़ेंगे दोस्तों। जी हाँ, कुछ गाइडलाइंस फॉलो करनी पड़ेंगी। यही क्या होती हैं, accounting principles होते हैं। These are mainly basic guidelines for any business जो कि चल रहा है। और यहाँ पर हम बात करेंगे लीगल बिजनेस की जो कि रजिस्टर्ड होंगे कहीं ना कहीं किसी ना किसी एसोसिएशन में। आ रही है बात समझ? तो ये प्रॉपर इस डेफिनेशन हो गया किसका, accounting principle का। नाउ एक छोटा सा कंसेप्ट आपको यहाँ पर पता होना चाहिए जिसे हम कहते हैं GAAP, G A A P. GAAP का मतलब क्या होता है? फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी फर्स्ट ऑफ ऑल क्या देख लेते हैं, फुल फॉर्म देख लेते हैं। तो गैप का stand for generally accepted accounting principle. क्या बोला मैंने, जनरली एक्सेप्टेड accounting principles होते क्या हैं बेसिकली, या मतलब क्या है? accounting principles यानी ऐसे बनाए जाते हैं यानी जिसको हर कोई बिजनेस फॉलो कर सकता है इजीली, इसलिए कह रहा है जनरली एक्सेप्टेड accounting principle, जो कि हर कोई बिजनेस क्या करता है, एक्सेप्ट कर सकता है, जो भी गाइडलाइंस दे रहे हैं, जो भी दे रहे हैं। तो कभी कभार पेपर, तो कभी कभार एग्जाम में पूछ लेता है व्हाट इज गैप, तो आप बता सकते हो भाई गैप होता क्या है। प्रॉपर इस फुल फॉर्म को नोट करके रख लेंगे। और अगर फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो और अभी तक बने हो, आगे के चैप्टर नहीं पढ़े तो भाई पढ़ लो, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है स्टार्टिंग के चैप्टर्स पढ़ना। प्रॉपर प्लेलिस्ट का लिंक आपको नजर आ रहा होगा, जाके फॉलो करें और सारी लाइन वाइज वीडियो देख लें। एक एक मस्त वीडियो बनाई गई है आपके लिए। आगे हम बात करने वाले इस वीडियो में प्रॉपर 3 एजम्पशंस होती हैं, कुछ प्रिंसिपल्स होते हैं, कुछ एजम्पशंस। तो सबसे पहले आज की वीडियो में हम ओनली 3 एजम्पशंस पढ़ेंगे। कौन कौन सी पढ़ने वाले हैं? पहला, Going concern assumption, consistency assumption और दूसरा एक्रूअल एजम्पशन। तो आइए एक एक करके बात करते हैं तीनों के बारे में। तो सबसे पहले आता है दोस्तों going concern assumption. Going concern assumption क्या कहता है, इसका डेफिनेशन के साथ देखते हैं। According to going concern assumption the period of a business is infinity, या कह सकते हो the life of business is infinity, there is no intention to close it. यानी क्या कहता है, जो बिजनेस का लाइफ है वो दोस्त इन्फिनिटी है। कैसे इन्फिनिटी है? अगर मान लो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ यूट्यूब में, क्या मैं चाहूंगा मैं आपको छः महीना पढ़ाऊँ, सात महीना पढ़ाऊँ, आठ महीना पढ़ाऊँ, उसके बाद बंद कर दूंगा, यूट्यूब में नहीं पढ़ाया करूंगा, ऐसा कुछ नहीं भाई। एज अ ओनर आप क्या चाहोगे, आपका बिजनेस चले। क्या आप बता सकते हो या प्रिडिक्ट कर सकते हो कब तक चलेगा? नहीं बता सकते, क्योंकि इन्फिनिटी पीरियड होता है किसी भी बिजनेस का। अगर मैं बिजनेस चला रहा हूँ, क्योंकि फ्यूचर अनसर्टेन है, आप प्रिडिक्ट नहीं कर सकते। अरे बात समझ, यानी जो लाइफ होगा बिजनेस का वो क्या होगा, इन्फिनिटी तक चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा। कभी भी हम उसको सोचेंगे नहीं कि बंद कर दे। जैसे कुछ बिजनेस आप देखते हो, बोलते हैं सदियों से चले आ रहे हैं, क्या बोलते हैं लोगों के साथ सुना होगा आपने कि बहुत तरह मतलब सालों से चल रहे हैं, शॉप्स हैं कुछ खाने पीने की, या कोई टॉय स्टोर्स है, या कोई ना कोई मतलब शॉप है जो कि चल रहा है बिजनेस उनका, और पीढ़ी दर पीढ़ी दर वो ट्रांसफर करते जा रहे हैं। यानी इससे पता चलता है जो बिजनेस का लाइफ है इन्फिनिटी होगा, रुक नहीं सकता। ठीक इसी तरह से यहाँ पर इस एजम्पशन का भी कहना है कि आप एजम्पशन कर लेंगे या अज्यूम करके चलेंगे जो आपका बिजनेस का लाइफ है वो क्या होगा, लॉन्ग टर्म तक चलेगा, वो आप बता नहीं सकते, पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, मे बी सौ साल चल सकता है। तो ये एजम्पशन क्या कहता है, the assumption state that the life of business is infinity, there is no intention to close it. कोई भी मतलब हमारे दिमाग में सोच नहीं होती या कोई भी खिलाफ मतलब थॉट नहीं आता कि हम अपने बिजनेस को क्या कर दे, बंद कर दे। वो अलग-अलग केसेस हो सकते हैं कि हमें बंद करना पड़ जाए, बट नॉर्मली हम एज्यूम करके चलेंगे कि भाई हमारा बिजनेस का लाइफ क्या होगा, इन्फिनिटी होगा। ये प्रॉपर पहला एजम्पशन था, जिसे हम क्या कहते हैं, गोइंग कंसर्न एजम्पशन। अगले एजम्पशन में बढ़ते हैं और फटाफट से देखते हैं। अगला एजम्पशन क्या है दोस्तों, कंसिस्टेंसी एजम्पशन। बोलता क्या है, ये कहता है कि भाई कि भाई there is only one method, यानी आप एक ही मेथड को accounts के अंदर फॉलो करोगे। अभी आपको मे भी समझना है, बट आप धीरे-धीरे समझोगे। एक वर्ड यूज करने वाला हूं, डेप्रिसिएशन। आपको पता है, कमेंट करके बता सकते हो, नहीं पता तो यार कोई बात नहीं, बता देता हूं। डेप्रिसिएशन का मतलब क्या होता है, जब आप कोई वैल्यू या कोई चीज भी यूज करते हो तो उसकी वैल्यू कम होती जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अभी मैं फोन से वीडियो बना रहा हूं, अगर मान लो ये मैं पंद्रह हज़ार का खरीदूँ आज, क्या आप छः महीने बाद पंद्रह का खरीद लोगे? छः महीने तो ज़्यादा ले लिए, एक महीने बाद भी आप पंद्रह हज़ार का नहीं खरीदोगे। क्यों? क्योंकि इसको यूज़ कर लिया, इसकी वैल्यू कम हो गई। तो इसी को दोस्तों डेप्रिसिएशन कहते हैं। इसके दो मेथड होते हैं, अब आगे जाके आप पढ़ोगे टर्म टू के अंदर। मेथड का नाम क्या है, S L M straight line method, और दूसरा होता है W D V that is written down value method. इसके अंदर हमें करना क्या होता है, ये दोनों अलग अलग मेथड है। अगर आपका बिजनेस है, अगर S L M method adopt कर रहा है तो उसको एस एल एम मेथड से ही चलना पड़ेगा सालों साल। डब्ल्यू डी वी लेना चाहता है डब्ल्यू डी ले, यानी एक ही एजम्पशन, यानी एक ही मेथड आपको लेके चलना है अपने बिजनेस के अंदर। यही एजम्पशन कहती है कंसिस्टेंसी एजम्पशन की भाई एक ही कंसिस्टेंसी यानी कॉन्टिन्यूअस एक ही मेथड आपको फॉलो करना है अपने बिजनेस के अंदर, कोई दूसरा मेथड पे नहीं जाओगे। आगे बात समझ, कंसिस्टेंसी एजम्पशन कहती क्या है, ये कहती है भाई ओनली वन मेथड आपको क्या करना है, एडॉप्ट करना है और should be follow year after year, एक साल के बाद, दो साल बाद, तीन साल बाद उसको फॉलो करते चलना है। लास्ट और आखिरी एजम्पशन की बात कर लेते हैं, दैट इज एक्रूअल एजम्पशन। क्या कहता है कि भाई एक्रूअल एजम्पशन स्टेट दैट कि भाई आपको क्या करना है, ट्रांजैक्शन तब रिकॉर्ड करना है, कोई लेन देन तब रिकॉर्ड करना है जब वो हुआ है। हुआ इन द सेंस अगर उधार भी खरीदा है आपने तो उसको रिकॉर्ड करना है, आपको वेट नहीं करना कि पेमेंट आएगी तभी हम रिकॉर्ड करेंगे, क्योंकि बहुत सारे बिजनेस होते हैं जो कि क्रेडिट उधार पे चल रहे हैं, क्या वो चीजें लिखते नहीं है, क्या उनको पैसा नहीं मिलता होगा? ऑब्वियस सी बात है मिलता होगा। तो आपको पता होना चाहिए दोस्तों कि अगर भाई बात कर रहे हैं हम एक्रूअल एजम्पशन की, तो ये एजम्पशन क्या कहता है, every transaction should be recorded when it is entered not when it take place. ये प्रॉपर स्टेटमेंट आपको मिलता है आपके बुक्स के अंदर कि इसको तब रिकॉर्ड करना जब ये हुआ है, ना कि तब रिकॉर्ड करना जबकि पेमेंट वगैरह या सेटलमेंट हुआ है। आपको उसी टाइम उसी टाइम उसको क्या कर लेना, रिकॉर्ड कर लेना। ये होती है एक्रूअल एजम्पशंस। तो आई होप आपने तीन एजम्पशन अच्छे से पढ़ ली। क्या क्या, गोइंग कंसर्न एजम्पशन, कंसिस्टेंसी एजम्पशन और एक्रूअल एजम्पशन। ये तीनों वीडियो में हमने ये तीनों एजम्पशन अच्छे से हमने बात करी। नेक्स्ट वीडियो में प्रॉपर accounting principles बता दूंगा। मिलते हैं दोस्तों, आई होप आपको थॉट इसके पीछे का कंसेप्ट समझ आया होगा क्या क्या था। धीरे धीरे जल्दी हम क्वेश्चंस भी कराएंगे आपको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रख लो क्योंकि जल्दी वीडियो आने वाली। तब तक के लिए बाय।